अगर आप शेर मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं और आप बार बार एक बार सवाल सोच रहे हैं कि शेर मार्केट में पैसे कैसे लगाए तो मैं आज आपको कुछ मार्केट के बारे में पहले फैक्स बताता हूँ फिर आप डिसाइड करिएगा कि आपको मार्केट में प एक लाग के करोड भी बनाते हैं पर कैसे बनाते हैं ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है तो आज हम इसी सवाल का जवाब जानते हैं इस वीडियो के मार्किट में पैसे कैसे लगाएं और फिर पैसे लगाकर पैसे कैसे कमाएं मैं आपको आज इस वीडियो के मार्किट में इन कि आपको मार्किट में बड़ा पैसा बनाना है या आप छोटे में ही खुश है तो आपका बजार में पैसा बनना उतना ही मुश्किल है जितने बड़े आप गोल बनाकर आएंगे उतना ही ज्यादा आपका पैसा बनेगा मतलब यह है कि आप मार्किट में ट्रेडिंग करना चाते हैं रोज ध्याड़ी करना चाते हैं ध्याड़ी से पैसा बनाना चाते हैं एक ध्याड़ी मजदूर की तरह पैसा बनाना चाते हैं या आप एक बड़ा मार्किट में एक बहुत बड़े सेट बनना चाहते हैं तो जितनी बड़ी आपकी सोच होगी उतनी ही बड़ा आपका इहां पर पैसा बनेगा मार्किट के अंदर जितने भी बड़े इन्मेस्टर रहे हैं या जितने भी बड़े चैरे हैं जैसे for example राके जुन्जुनवाला साब, बशंद महिश्वरी साब, रामदेव अगरवाल साब, ना जाने ऐसे कितने नाम हैं जो मार्किट फिजे केडिया साब, ये मैं आपको मतलब वो नाम बता रहूं कि नॉर्मल जनरली हर कोई जानता है, तो ये लोगग बड़े ऐसे नह इन्होंने अपना नाम भी कमाया, प्लस पैसा भी कमाया, ये लोगग दिन की ट्रेडिंग में इन्होंने कभी पैसा नहीं बनाया, आज लेके आप भी बेच दिया, कल सुबह बेच दिया, इससे पैसा नहीं बना किसी कभी, पैसा जिसका बना है, वो हमेशा लंबे गोल बन बना कर ही बना हैं तो ये बात आपको जरूर सोचनी पड़ेगी अगर आप मार्केट में आ गए हैं तो या आने का विचार बना रहे हैं तो आपने कहवत सुनिए कि नकल के लिए अकल की ज़ुर्थ होती है ये वाली कहवत शेर मार्केट में 100% सही है क्योंकि शुरुवात में आदमी क्या करता है कि जब भी इन्वेस्ट करता है तो वो जो है अपनी अकल नहीं लगाता वो लोगों को सुनकर शेर लेता है और वो ही सबसे बड़ा उनके लिए प्रॉब्लम साबित होती है वहीं उनको मार्केट का experience खराब होता है तो शुरुवात में आपको एक चीज़ जरूर याद रखनी है कि आपको नकल अगर करनी है वो भी अकल से करनी है तो आप वैसे तो नकल ना ही करें तो फायदे में रहेंगे जो भी आपके मन में thoughts आएं जो भी आपकी knowledge के इसाब से आपके पास ideas हों हमेशा आप उन पर ही focus करें जितना आप नकल करेंगे उतना ही आपके number market के अंदर कम आएंगे एसाइपी के बारे में सुना है systematic investment plan तो जो systematic investment plan होता है जिस आदमी के पास systematic investment plan होता है वो investor share market में जरूर कामियाब होता है और systematic investment plan आपको कहीं से खरीद कर नहीं लाना होता है वो आपको एक खुद बनाना होता है मतलब आपको system के अनुसार अपने पैसे को market में invest करना है आपको ना तो उसमें एक दम से पैसा बजार के अंदर आजी लाके डाल देना है आपको थोड़ा थोड़ा पैसा थोड़े थोड़े समय में मतलब हर महीने आप अपनी जैसे job कर रहे हैं या अपने business को कर रहे हैं व होगा कि आप एक system के अंदर ढहलेंगे आपको market में जानने की चीजे ज्यादा पता लगेंगी और आपका पैसा भी धीरी धीरे invest होगा वो भी आपको market में जो है invest करना सिखाएगा यहां भी आप यह सीख जाएंगे how to invest in market share market में पैसे कैसे लगाएं यहां आपको बहुत इस उसको ऐसे नहीं बोलते हैं वो सत्य है उसका market में क्या role है आप सुनिए अगर आप जितने भी सस्ते share देख लें जो मतलब 5, 10, 20, 50 रुपे के जो भी share है वो हमेशा आपको उन company के मिलेंगे जिनकी quality जो है बिलकुल poor है कहने का मतलब उन company ने बार बार अपने share को बजार में maker करके अपनी equity की value इतनी गिरा ली है कि उनको पैसे की ही जड़त है बस काम के लिए उनको investor से कोई मतलब नहीं है return से कोई मतलब नहीं है और जिन company के share महगे है जो की आपको उनके आपने नाम भी बहुत सुने होंगे बड़ी बड़ी company जो आपके घर में आपके जीवन में जो कहीं नहीं कोई हिस्सा रखती है किसी company के आप गाड़ी चला रहे हैं किसी company के आप टूथ पेस्ट कर रहे हैं किसी company के आप नुडल्स खा रहे हैं किसी company के आप साबूल से ना रहे हैं तो quality अच्छी है उनके share महगे तो जरूर है और वो हमेशा high valuation पे भी काम करते हैं प वो आपको loss नहीं देंगे वो हमेशा आपको पैसा बना कर देंगे बस लेकिन उनके अंदर problem यह है कि safety होने के कारण उनमें जो हमारा पैसा बनता है वो एक limited rate से बनता है 15-16-20% का तक का 15% तक का हमें उनके रिटन मिल जाता है जिसके लिए जो की शुरुआत में बहुत बढ़ेगा पैसे भाने की जड़त नहीं पड़ेगी जो हरा आदमी को मार्कोले में से भागना पड़ता है वह मार्किट के साथ वर्ष्ट हो जाता है वो आपके साथ नहीं होगा आप हजारों में से एक या दस आप बन जाएंगे क्योंकि आपके अंदर उस समय वो समझ आ चुकी होगी कि जो लोग बाग नहीं करते हैं थमेशा ध्यान रखिएगा कि आप हमेरे पोर्टफोलियो में मेशा उतने शेर रखें जितने आप समाल सकें मिंस ये भी उस तरीके से है कि एक परिवार में बच्चे कितने होने चाहिए जैसा कि लोग बाग कहते हैं बड़े बुड़े कहते हैं कि आज की डेट में दो बच् कि आ अच्छह होगा कि आप जितने शेर अच्छी क्वालिंटी गहिए और कम शेर अबने पॉर्टफोलियो में शुरू में रखेंगे आपको उनको शुमालने में उतनी ही आसानी होने वाली हैं आप उतनी उनकी नजर बना के रखेंगे उतना ही आप मार्ट इwsक्रम निह परिश्रम करना है आप जो भी अपना काम पूरे दिन कर रहे हैं आप उसको करिए किसी भी समय अपने काम को डिस्टम ना करिए मार्किट के चक्कर में और आप रात को या किसी भी समय शाम को या दिन में जब भी आपको कोभी आदा घंटा ये घंटा मिले आप डेली रूटी में के बारे में उसमें पढ़िए कि मार्किट सेंसेक्स क्या है निफ्टी क्या है शेर्स क्या है या या भी यह देखिए अच्छी कंपनी की क्वालिटी क्या होती है अच्छी कंपनियां कौन सी यह ढूंडिए कि भई कंपनी अच्छी कंपनी कौन सी है उसके प्रोडक्ट कह कितने चल रहे हैं कितने कमपणी के अंदर को बैड नियूस आ रही है इसको पढ़िए कि किस कमपनी ने मारुकेट में लोगों को कंगाल बना दिया ऐसी कमपणी को पढ़िए किस कमपणी को क्रोठट बना दिया तो आप ये धूंड़िये कि इसी उन कंपणी के अंदर आसी क्या खास भात थी कि जिनों ने करोड़ पती बना दिया और ईसी कौन सी कंपणीयांति ति जिनों ने कंगाल बना दिया इससे भी आपको मार्कीट को जानने में या शेहरों को जानने में बड़ी मदद मिलेगी मैं आपको धारन देकर कुछ ऐसी कंपनियां बता रहा हूं कि जिनके अंदर लोगों ने काफी पैसा बनाया कैसे लाखों को करोडों में भी बनाया और एक लाख से 50-50-60-60 रुपे कैसे बनाए और डिस्क्लेमर यह है कि इन में से कुछ कंपनियां मेरे पोर्टफोलियो में हो सकती है इसलिए कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है फिर भी आप अपनी एक बार उन पर जाज प्रताल जुरू करें तो पहली कंपनी है मदरसन सूमी आटो एंसलेरी सेक्टर में जो कंपनी थी इसका शेर सन 2000 मे 0.60 पैसे या 70 पैसे का हुआ करता था आज उस शेर का भाव 70 रुपे का है अगर आप देखें डिवीडेंट तो हटाई दीजेगी जो कंपनी रेगुलर डिवीडेंट बाठती थी उसके अलावा भी इस कंपनी के शेर में जिसने 1 लाक रुपे लगाया आज उस कंपनी का भाव के साब से उसके पैसों की वैल्यू लगबग कंपनी के अंदर जो है एक करोड़ 14,75,000 पे हो चुकी है बाइस सालों के अंदर संदो हजार में जिसने पैसा लगाया यह एक एक एक्जामपल है और आप नेट पर जाकर चेक कर सकते हैं कि कैसे कंपनी आदमे को किस तरी रुपे का आज उस शेर का भाव है 2450 रुपे कहने का मतलब जिस कंपनी के अंदर जिसने एक लाग रुपे लगाया आज उसके पैसों की वैल्यू साथ लाग रुपे हो चुकी है अब मैं आपको एक बड़ा बैंक का उधारने देता हूं HDFC बैंक जिस बैंक का शेर आज से 20-22 साल पहले 25 रुपे का काम करता था आज उस शेर के भाव है 16 रुपे कहने का मतलब जिसने बैंक के अंदर एक लाग रुपे लगाया आज उसके पैसे बन चुके हैं 40 लाग रुपे डिविडेंट और बोनस अलग हैं कहने का मतलब जो अगर कंपनी ने आपको कुछ शेर या नहीं है जिस कंपनी का शेर सन 2000 में 20 रुपे पर काम काच करता था आज उसके शेर का भी पिछले कुछ दिनों पहले हाई बना है 35 रुपे का आज भी वो कंपनी उतनी ही स्ट्रॉंग है जितनी वो पिछे स्ट्रॉंग थी और उस कंपनी में जिसने सन 2000 में एक लाग आज उसके पैसों की वैल्यू है उसके अंदर 35 रुपे और डिविडेंट अलग से मिला बोनस शेर जब भी कभी कंपनी ने दियोंगे वो अलग से मिले तो वो तो कमाई हमने इसके अंदर जोड़ी नहीं है तो शेर मार्किट एक ऐसा चमतकार प्लेस है अगर आप यहां ट इतनी आपकी दिमाग का विकास होगा यह जितनी आपकी नौलीज बढ़ेगी मार्किट के अंदर आप सोच लीजेगा अपका पैसे बढ़ेगा तो जितना आप market के अंदर लंबे बैठेंगे उतना ही आप पैसा बनाएंगे जितना आप systematic तरीके से बजार के अंदर पैसा लगाएंगे उतना ही आपके portfolio का system और पैसा आपके पास उतना ही system से आएगा जितना आप बजार के अंदर गटिया quality के stock से बचेंगे उतना ही आपको बजार में उतना पैसा बनाने का अच्छा मौका मिलेगा जितना आप market के अंदर परिश्रम करेंगे उतना ही आपको result मिलेगा उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी क्योंकि मैंने जो भी इसके अंदर आपके साथ example शेयर किये हैं मैंने कहीं भी आपको जो है कोई जूटी जानगारी नहीं दिया अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको आप लाइक करके मेरे मनोबल को बढ़ाने की जरूर कोशिश करना नमस्कार